Good morning student, this is our lecture 11. In last lecture we studied two chemical reactions of phenols in which phenolic group is involved. ठीक है, तो वो कौन सी reactions है? First is acidic character, second one is ether formation that is Williamson synthesis. ठीक है, तो अब जो हमने तीन रिएक्शन और पढ़नी है जिसमें फिनोलिक ग्रुप इन्वॉल्व है वो है acylation, next reaction with zinc dust, next reaction is with zinc dust and there is one more reaction. So first reaction हम पढ़ेंगे acylation that is ester formation. ठीक है, एसाइलेशन में क्या होगा, सबसे पहले आपने याद रखना है जब भी फिनोल के साथ आपने एस्टर बनाना है तो फिनोल से तो एच जाएगा और साइड वाले ग्रुप से जो भी लिविंग ग्रुप होगा वो, ठीक है। तो अब आपने हमेशा याद रखना है एसाइल क्लोराइड या एसिड एनहाइड्राइड की प्रेजेंस में आपने एस्टर बनाना है। एसिटिक एसिड की प्रेजेंस में मतलब कार्बोक्सिलिक एसिड की प्रेजेंस में एस्टर नहीं बनाना, वो आप खुद स्टडी करेंगे ऐसा क्यों है, ठीक है। तो अब आपके पास फिनोल ग्रुप है और एसाइल क्लोराइड है, तो यहाँ से एच एलिमिनेट होगा, यहाँ से सी एल, तो एच सी एल बाहर चला जाएगा और ए आर ओ और C double bond O R attach हो जाएगा। तो ये आपके पास एस्टर आ गया और ये रिएक्शन पिरिडीन की प्रेजेंस में होगी ताकि एच सी एल जो फॉर्म हुआ है वो रिएक्ट कर जाए उसके साथ, ठीक है। अब आपके पास फिनोल है ये, अब ये भी एसिड क्लोराइड है, ठीक है, एसिटाइल है क्योंकि दो कार्बन है तो एसिटाइल क्लोराइड हो गया। तो यहाँ से एच जाएगा, यहाँ से सी एल और यहाँ से बॉन्ड ब्रेक हुआ है तो यही बॉन्ड ओ के साथ अटैच हो जाएगा, तो C double bond O C H two C H three plus H C L eliminate हो जाएगा। ये क्या है हमारे पास एसिटिक एनहाइड्राइड, तो यहाँ से ये पूरा एक ग्रुप एलिमिनेट होता है, ये पूरा ग्रुप क्या होता है, एलिमिनेट होता है, ठीक है। तो अब देखो H जाएगा यहाँ से, यहाँ से C H three C double bond O O, तो ये एसिड निकल गया बाहर, C H three C O H, और ये जो बॉन्ड क्लीव हुआ है ये इसके साथ अटैच हो जाएगा, तो O के साथ C double bond O C H three in the presence of pyridine, तो हमारे पास एस्टर फॉर्मेशन हो गई है। अब बेंजोइलेशन करानी है आपने, तो बेंजोइलेशन के लिए हमें बेंजोइल क्लोराइड चाहिए, this is benzoyl chloride. तो benzoylation of phenol is carried out in aqueous N A O H. अब ये एक्वस एन ए ओ एच में क्यों लेते हैं हम, क्योंकि जो एक्वस एन ए ओ एच होता है वो बेंजोइल क्लोराइड को ईजिली हाइड्रोलाइज नहीं करता, इसलिए हम यहाँ पर क्या लेते हैं, एक्वस एन ए ओ एच, ठीक है। Since benzoyl chloride is not easily hydrolysed by alkalis, ठीक है। तो अब यहाँ पर आपने बेंजोइल क्लोराइड ले लिया, यहाँ पर फिनोल ले लिया, यहाँ से एच और यहाँ से सी एल एलिमिनेट हुआ और इसके साथ बॉन्ड बन गया। तो ये तो फिनोल वाला फिनॉक्साइड वाला हो गया, ये C double bond O C six H five, तो फिनाइल बेंजोएट हमारे पास ये हो गया प्लस एच सी एल। इसका नेम रिएक्शन, इसका नेम है, ये नेम रिएक्शन है that is Schotten Baumann reaction. तो स्कॉटन बोमन रिएक्शन का आपने मैकेनिज्म स्टडी करना है। इसके मैकेनिज्म में क्या है आपके पास, फर्स्ट फर्स्ट हमने लिया क्या है, देखो एक्वस एल्कली लिया है, तो एक्वस एल्कली का मेन पर्पस क्या है कि फिनोल जो है हमारे पास उससे एच पॉजिटिव आयन को लेगा, तो फिनॉक्साइड आयन जनरेट हो जाएगा। तो ये ओ एच नेगेटिव क्या करेगा, इधर से इस एच पॉजिटिव को लेगा और ये एच अपने इलेक्ट्रॉन इधर दे देगा, तो यहाँ पे फिनॉक्साइड जनरेट हो गया प्लस वाटर एलिमिनेट हो गया। अब ये जो फिनॉक्साइड आयन है यहाँ पर, ये एज अ न्यूक्लियोफाइल एक्ट करेगा, तो phenoxide as a nucleophile attacks on the electrophilic carbonyl carbon atom. तो आपके पास बेंजोइल क्लोराइड है और आपको पता है कार्बोनाइल वाला कार्बन क्या होता है, इलेक्ट्रोफिलिक होता है, तो ये ऑक्सीजन के पाई इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हो जाएंगे, पार्शियल नेगेटिव पार्शियल पॉजिटिव। अब ये ओ नेगेटिव इलेक्ट्रोफिलिक कार्बन पर यहाँ अटैक करेगा, ठीक है। तो आपके पास क्या आ जाएगा, ओ किसके साथ बॉन्ड बनाएगा, सी के साथ, और ये कैसा हो जाएगा, ओ नेगेटिव, ये सी एल, ये सी सिक्स एच फाइव। अब ओ नेगेटिव क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन यहाँ बॉन्ड की फॉर्म में शिफ्ट करेगा और C L negative good leaving group बन के बाहर चला जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, फिनाइल बेंजेनॉइड। तो ये हमारे पास क्या आ गया, एस्टर फॉर्मेशन हो गई है, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट है आपके पास फ्राइज रीअरेंजमेंट। जैसे विलियमसन सिंथेसिस में आपके पास क्या था, क्लेजन रीअरेंजमेंट, वहाँ पर आप हम क्या लेते थे, एराइल एलाइल होता था, यहाँ ये एलाइल नहीं है, याद रखना है, एराइल एलाइल ईथर होता था उसमें। यहाँ पर क्या है हमारे पास, फिनाइल प्रोपेनॉइड प्रोपियोनेट है, ठीक है। तो फ्राइज रीअरेंजमेंट क्या उसमें ईथर था या एस्टर है। The reaction in which an ester of phenol, phenol का एस्टर कुछ भी हो सकता है ये, बट ये फिनोल का एस्टर होना चाहिए। An ester of phenol is heated with aluminium chloride which results in the migration of acyl group. तो ये एसाइल ग्रुप क्या हो जाता है, माइग्रेट हो जाता है फ्रॉम फिनोलिक ऑक्सीजन, ऑक्सीजन से माइग्रेट होके कहाँ जाता है, टू ऑर्थो और para position on the ring. तो या तो ऑर्थो पे जाएगा या पैरा पे जाएगा, तो वो हम देखते हैं। और जबकि उसमें क्या था, जो ईथर वाला एराइल एलाइल ईथर में क्या था, एलाइल ग्रुप जो है वो माइग्रेट होता है, अगर ऑर्थो पे जाता है तो इन्वर्जन होती है, पैरा पे कोई इन्वर्जन नहीं होती है। और यहाँ पर कोई इन्वर्जन नहीं होगी, यहाँ जहाँ से बॉन्ड ब्रेक हो रहा है वहीं से बॉन्ड फॉर्म होगा, ठीक है। तो आप देखोगे कि लो टेम्परेचर पर पैरा आइसोमर मेजर होता है और हाई टेम्परेचर पर ऑर्थो आइसोमर बनता है मेजर में, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है, क्योंकि जो पैरा आइसोमर है वो काइनेटिकली कंट्रोल्ड है। काइनेटिकली मतलब रेट ऑफ रिएक्शन पे डिपेंड करता है, ठीक है। But ortho isomer is thermodynamically more stable. Ortho isomer thermodynamically क्या है, ज़्यादा स्टेबल है, वो टेम्परेचर पे डिपेंड करता है, रेट पे डिपेंड नहीं करता। तो स्लो बनता है, हाई टेम्परेचर पे बनता है, बट मोर स्टेबल होता है due to chelation in the intermediate product. तो आप ये देखोगे चिलेशन कैसे फॉर्म होता है इसमें। अभी जब मैकेनिज्म पढ़ोगे तो आपको ये समझ में आएगा कि यहाँ पर एक ऐसा इंटरमीडिएट एग्जिस्ट करता है जिसमें O के साथ A L C L two लगा है और ऑर्थो पर क्या लगा है, C O C H three. तो ये जो ऑक्सीजन है ये एल्यूमिनियम के साथ इंटरेक्शन शो करता है चिलेशन, क्योंकि ये क्या हो जाता है लुईस एसिड, तो ये इसके साथ इंटरेक्शन, हाँ ये इसके साथ इंटरेक्शन शो करेगा, ठीक है? तो चिलेशन हो जाती है। अब इसका मैकेनिज्म क्या है? सबसे पहले तो formation of acylium ion. Acylium मतलब एसाइल आयन आपने जनरेट कराना है, एसाइल कैटायन कैसे कराओगे? आपके पास क्या है, कोई फिनोल वाला, आपके पास फिनाइल वाला क्या है, ईथर है, तो O C double bond O R. इस रिएक्शन में आप A L C L three ले रहे हो। A L C L three act as a Lewis acid, it is electron deficient species, तो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशी पे अटैक करेगा। तो यहाँ पर देखो ऑक्सीजन का लोन पेयर यहाँ बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया A L C L three के साथ। अब एल्यूमिनियम के चार बॉन्ड हो गए, इसलिए एल्यूमिनियम पे नेगेटिव आ गया है, और ऑक्सीजन का एक लोन पेयर बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया, इसलिए यहाँ पर पॉजिटिव आ गया है, ठीक है। अब जब ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आ गया है तो ये बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा अपने इलेक्ट्रॉन, ताकि ऑक्सीजन क्या हो जाए, न्यूट्रल हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ऑक्सीजन न्यूट्रल हो गया, A L C L three के A L C L three के ऊपर नेगेटिव है क्योंकि एल्यूमिनियम के फोर बॉन्ड्स बन रहे हैं, ठीक है। और जब इसका बॉन्ड ब्रेक हुआ तो ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, तो यहाँ कार्बोकेटाइन जनरेट हो गया, C double bond O R positive. तो आपके पास क्या आ गया, एसाइलियम आयन। अब ऑर्थो अटैक में क्या होगा, देखो सबसे पहले तो आपके पास ये वाली स्पीशी प्रेजेंट है O A L C L three phenol के बेंजीन के ऊपर, तो आपके पास ये चीज़ प्रेजेंट है, ठीक है। ये कार्बोकेटायन है। सबसे पहले ऑर्थो अटैक पढ़ रहे हैं हम, तो ऑर्थो के लिए ये वाले जो बॉन्ड्स हैं, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी तो यहीं से आएगी, ये यहाँ शिफ्ट अटैक करेगा ऑर्थो कार्बन पर, यहाँ अटैक हो गया। ये क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन बॉन्ड की फॉर्म में इधर शिफ्ट कर देगा ताकि ये जो कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक हुआ है ये नॉर्मल हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया और यहाँ पर हाइड्रोजन और C double bond O R, इसके इलेक्ट्रॉन यूज़ हो गए यहाँ बॉन्ड बनाने में, ठीक है। अब ये जो हाइड्रोजन है ये अपने इलेक्ट्रॉन, अपने बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर देगा और ये अपने बॉन्ड को ऑक्सीजन पे वापस कर देगा, ठीक है। तो ये ऑक्सीजन कैसा हो गया, न्यूट्रल, ठीक है। इधर से ये हाइड्रोजन एलिमिनेट हुआ। जब ये hydrogen as a H positive बाहर जाएगा तो यहाँ पर A L C L three negative है ना, ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बना हुआ है, तो यहाँ से एक सी एल नेगेटिव भी बाहर चला जाएगा। तो एक सी एल नेगेटिव जब यहाँ से बाहर जाएगा तो यहाँ पॉजिटिव आना चाहिए, वो पॉजिटिव नेगेटिव यहाँ पर क्या हो जाएंगे, न्यूट्रल हो जाएंगे। तो यहाँ पर एच सी एल बाहर चला गया, ठीक है। तो यहाँ क्या आ गया, ये ऑक्सीजन तो न्यूट्रल हो गया ओ, और ये भी A L C L two neutral हो गया, ये C double bond O R as such रहा। तो देखो ये वाला इंटरमीडिएट यहाँ बना था, ठीक है। अब जब आप वाटर के साथ रिएक्शन कराओगे तो एच पॉजिटिव यहाँ अटैक करेगा और A L C L two के साथ क्या लग जाएगा, ओ एच लग जाएगा, A L C L two O H बाहर चला जाएगा। इधर से एच पॉजिटिव इधर आ गया, ओ एच नेगेटिव इसके साथ लग गया और बाकी सब एज सच रहा। तो आपके पास जनरेट हो गया ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन। तो ये हमारे पास था ऑर्थो अटैक, ठीक है। अब आपने पढ़ना है पैरा अटैक, ठीक है, कि पैरा पे अटैक कैसे होता है।
तो देखो सेम रिएक्शन है, यहाँ पर कुछ भी चेंजेस नहीं है, बस पोजीशन का वेरिएशन है। देखो यहाँ पर O A L C L three negative ही है ये। ये क्या करेगा, पैरा अटैक करना है तो ये वाले इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट होंगे, पैरा पे अटैक होगा, ये कार्बन इलेक्ट्रोफिलिक हो जाएगा इसलिए ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाता है, फिर ये इलेक्ट्रोफिलिक हो जाएगा इसलिए ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन इधर शिफ्ट कर देता है। बस चेन चलानी है आपने, ठीक है। तो देखो ये यहाँ अटैक करेगा सी ओ आर, इधर एच तो होता ही होता है, ये बॉन्ड इधर बन गया, इधर एक बॉन्ड बन गया। अब यहाँ पर हाइड्रोजन है, ये अपने बॉन्ड को इधर शिफ्ट कर देगा तो एच पॉजिटिव बन के बाहर, ये अपने बॉन्ड्स इधर शिफ्ट कर देगा, वापस ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, न्यूट्रल, और यहाँ से सी एल नेगेटिव बाहर चला जाएगा, तो एच सी एल एलिमिनेट हो गया, ऑक्सीजन न्यूट्रल हो गया with two lone pairs, A L C L two neutral हो गया, यहाँ पर सी ओ आर, ठीक है। वाटर से रिएक्शन कराया, same O H plus C O R plus A L C L two O H eliminate हो जाएगा, ठीक है। तो ये तो था हमारे पास पैरा अटैक। नेक्स्ट रिएक्शन है रिएक्शन विद जिंक डस्ट। अगर आप जिंक डस्ट के साथ रिएक्शन कराओगे तो फिनोल प्लस जिंक को हीट करोगे तो यहाँ पर रिडक्शन हो जाएगी, हमें क्या मिलेगा, बेंजीन और जिंक ऑक्साइड, ठीक है। रिएक्शन विद अमोनिया, अगर आप अमोनिया के साथ रिएक्शन कराते हो तो आपके पास फिनोल है, अमोनिया के साथ रिएक्शन कराई तो ये ग्रुप रिप्लेस हो जाता है एन एच टू के साथ और वाटर एलिमिनेट हो जाता है। ये रिएक्शन होती है anhydrous Z N C L two की प्रेजेंस में, जो कि डिहाइड्रेशन की तरह ही होती है। तो वाटर एलिमिनेट हो गया, हमारे हमारे पास क्या बन गया, एनिलीन बन गया है, ठीक है। तो ये तो थी five reaction which involves phenolic group. तो कौन कौन सी रिएक्शन थी, acidic character, second Williamson synthesis, Williamson synthesis में कौन सा एग्जाम्पल था, क्लेजन रीअरेंजमेंट। नेक्स्ट है ether formation, ester formation that is acylation, उसमें आपने पढ़ा Fries rearrangement. Next reaction with zinc dust, next reaction with ammonia. तो <coughs> तो ये फिनोलिक ग्रुप वाली रिएक्शंस हो गई हैं। अब हमने पढ़ना है reactions of aromatic rings, means जिसमें रिंग पर सब्सटीट्यूशन हो। तो एरोमेटिक रिंग की रिएक्शंस है halogenation, nitration, sulphonation, Friedel Crafts reaction, Gattermann synthesis and Hohenbueheim reaction, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़नी है फिनोल की, ठीक है। देखो जब OH ग्रुप लग जाता है बेंजीन के ऊपर तो ये क्या कर देता है, बेंजीन रिंग को एक्टिवेट कर देता है टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन रिएक्शन, ठीक है। ये सारी इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन ही पढ़ रहे हैं, ये जो अभी रिएक्शंस पढ़ रहे हैं रिएक्शन इन्वॉल्विंग एरोमेटिक रिंग, तो ये सारी क्या है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्सटीट्यूशन ही है, ठीक है। तो जो OH ग्रुप होता है वो बेंजीन रिंग को एक्टिवेट कर देता है towards the electrophilic substitution reaction. अब वो एक्टिवेट क्यों करता है बेंजीन रिंग को, ऐसा क्या है कि वो बेंजीन रिंग को एक्टिवेट कर देता है? यहाँ पर क्या होता है कि OH के पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, वो अपने lone pair of electron benzene को रेजोनेंस के थ्रू दे सकता है, ठीक है। तो due to its plus R effect and also it directs the incoming group to ortho and para position. तो प्लस are की वजह से बेंजीन रिंग एक्टिवेट हो जाती है।
क्योंकि जब ओ OH क्या करेगा, अपने इलेक्ट्रॉन इधर रेजोनेंस के थ्रू ट्रांसफ़र करेगा तो बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो जाएगी, ज़्यादा। बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होगी तो इलेक्ट्रोफाइल को तो इलेक्ट्रॉन ही चाहिए, वो और ज़्यादा ईजिली अटैक करेगा, ठीक है। तो और आपने एक चीज़ याद रखनी है, and it directs the incoming group to ortho para position. और जो इनकमिंग ग्रुप होता है वो कहाँ आता है, ऑर्थो पैरा पर आता है इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है। इसका एक्सप्लेनेशन क्या है, देखो, since one of the lone pair of oxygen interact with pi electron of benzene ring, ये लोन पेयर क्या करता है, pi electron of benzene ring के साथ इंटरैक्ट करता है, thereby increasing the electron density on benzene ring. Electron density benzene ring पे क्या हो जाती है, इंक्रीज, इसलिए एक्टिवेशन हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। But the increase in the electron density, जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है, it is maximum at ortho and para position. Ortho para position पर मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इंक्रीज होती है देन एट मेटा पोजीशन, ठीक है। तो ये आपको अभी समझ में आएगा थ्रू रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। तो जब आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर अभी हम स्टडी करेंगे उससे समझ पाएंगे कि ऑर्थो पैरा पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा क्यों होती है एज़ कंपेयर टू मेटा, ठीक है। तो सबसे पहले आपके पास फिनोल है, इलेक्ट्रोफाइल है, तो हम ऑर्थो अटैक ही स्टडी करते हैं सबसे पहले, ठीक है। देखो ऑर्थो पोजीशन ये है और इलेक्ट्रॉन कहाँ से आएंगे, ये पाई इलेक्ट्रॉन आएंगे, ठीक है। अब ये पाई इलेक्ट्रॉन अगर इधर बॉन्ड बनाने में ऑर्थो में यूज़ हो गए तो ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, क्योंकि ये बॉन्ड तो इसका इलेक्ट्रोफाइल के साथ बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया। तो देखो इलेक्ट्रोफाइल ने यहाँ बॉन्ड बनाया और बेंजीन के सिक्स कार्बन्स पर हाइड्रोजन होता ही है, तो ये हाइड्रोजन वही वाला है, हर एक कार्बन पर एक हाइड्रोजन है, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल लग गया, यहाँ पर हाइड्रोजन तो ऑलरेडी था, ठीक है। तो ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, इस पर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। अब अगर इस पे पॉजिटिव आ गया, इसकी अब रेजोनेंस तो बेंजीन शो करेगा ही, ये बॉन्ड क्या करेगा, अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट कर देगा। जब ये अपना बॉन्ड इधर शिफ्ट करेगा तो ये बॉन्ड इधर बन गया, ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब अगर इस पे पॉजिटिव आ गया हमारे पास तो ये पीछे वाला बेंजीन वाला डबल बॉन्ड क्या करेगा, इधर अपना बॉन्ड शिफ्ट कर देगा। तो ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, इस पे कैसा चार्ज आ जाएगा नेक्स्ट में, पॉजिटिव। अब इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब आपको पता है कि OH ग्रुप जब है उसके पास लोन पेयर्स है तो वो भी डोनेट कर सकता है अपने लोन पेयर, तो इसका पॉजिटिव कैसे हम करेंगे एडजस्ट, ये इधर शिफ्ट होगा, ये इधर और ये इधर। तो आपके पास एक नया रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आया जिसमें ऑक्सीजन पे क्या है, पॉजिटिव चार्ज, क्योंकि यहाँ पर ऑक्सीजन का एक लोन पेयर बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया, ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो गया। तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स बनाने बहुत इंपॉर्टेंट है ऑर्गेनिक में, वो आपको आने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपने एक ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लिया, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर मोस्ट स्टेबल है। अब देखो जितने भी ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं तीन, इनमें कोई ना कोई ऐसा एटम है जिसका ऑक्टेट कंप्लीट नहीं है, बट ये जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है ये ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जिसमें हर एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है, पॉजिटिव चार्ज होने के बाद भी हर एटम का ऑक्टेट कंप्लीट है और हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट है, ठीक है। तो ये क्या है, मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ठीक है। अगर आप पैरा अटैक की बात करते हो तो पैरा में देखो, पैरा पोजीशन ये है, ये वाला बॉन्ड जो है यूज़ होगा। जब ये वाला बॉन्ड इधर बॉन्ड बनाने में यूज़ हो गया तो इस पर कैसा चार्ज आएगा, पॉजिटिव चार्ज। ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक, तो इधर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव। अब आपने देखना है इसके पीछे कौन सा बॉन्ड है जो इसको न्यूट्रल कर सकता है, तो ये बॉन्ड इधर शिफ्ट हो जाएगा, इस पे पॉजिटिव आ जाएगा फिर, ठीक है। अब इस पॉजिटिव को कैसे बैलेंस कर सकते हैं, लोन पेयर इधर अपने डोनेट करेगा इलेक्ट्रॉन, तो इधर कैसा चार्ज आ गया, पॉजिटिव ऑक्सीजन पे, और ये कैसा हो गया, न्यूट्रल। अब ऑक्सीजन पे पॉजिटिव आ गया है तो हम वापस से इसको यहाँ शिफ्ट कर देंगे, और अभी एक और बॉन्ड की शिफ्टिंग बची है, वो कहाँ शिफ्ट हो जाएगा, इधर शिफ्ट हो जाएगा। तो आपके पास क्या आ गया, ये बॉन्ड इधर रहा, ये इधर, यहाँ पर ओ एच न्यूट्रल हो गया, ये हाइड्रोजन और इलेक्ट्रोफाइल इधर ही रहेगा, इधर पॉजिटिव आ जाएगा। तो अब इधर भी पैरा अटैक में भी एक ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है जिसमें पॉजिटिव चार्ज भी है, फिर भी हर एटम का ऑक्टेट और हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट क्या है, कंप्लीट है। तो ये क्या है, मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। बट अगर आप मेटा अटैक की बात करते हो, बट अगर आप बात करते हो मेटा अटैक की, तो मेटा अटैक में क्या है, ये मेटा पोजीशन है, यहाँ पर अटैक होगा तो ये इसी बॉन्ड से होगा, तो ये कार्बन कैसा हो जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक। तो यहाँ पर हाइड्रोजन लग गया, यहाँ इलेक्ट्रोफाइल, ये कार्बन कैसा हो गया, इलेक्ट्रोफिलिक। इसके पीछे देखते हैं ये बॉन्ड इधर ट्रांसफर हो जाएगा, तो ये कार्बन कैसा हो जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक। अब यहाँ पर ये वाला बॉन्ड, ये वाला इधर शिफ्ट हो जाएगा, ये कार्बन कैसा हो जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक। तो अब यहाँ पर आप कुछ भी कर लो, जैसे मर्जी ट्रांसफ़र कर लो, बट इसके लोन पेयर के साथ इस पॉजिटिव को हम एडजस्ट नहीं कर सकते, बैलेंस नहीं कर सकते। आप खुद से रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के देखना, तो यहाँ पर वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन सकता जिसमें फिनोल अपने ऑक्सीजन अपने लोन पेयर डोनेट कर रहा है, और ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर नहीं बन सकता जहाँ पर हर एटम का ऑक्टेट और हाइड्रोजन का ड्यूप्लेट कंप्लीट हो। तो ये ऐसा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कहाँ बना, ऑर्थो और पैरा में, जबकि मेटा में नहीं बना। तो ऑर्थो और पैरा में जो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स हैं वो ज़्यादा बन रहे हैं और मोस्ट स्टेबल रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बन रहा है, इसलिए ऑर्थो पैरा वाले जो प्रोडक्ट बनेंगे वो ज़्यादा स्टेबल होंगे as compare to meta attack. इसलिए जो ऑर्थो पैरा अटैक होता है वो फेवरेबल होता है as compare to meta attack, ठीक है। तो ये चीज़ आपने समझनी है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर ये ज़्यादा स्टेबल है ऑर्थो और पैरा अटैक, ठीक है। अब in case of ortho and para attack one resonating structure is more stable because in that structure each atom has complete octet of electron, but In meta attack there is no such resonating structure, ठीक है। तो ये तो थी एक्सप्लेनेशन कि ऑर्थोपैरा अटैक पे ही क्यों, ऑर्थोपैरा पे ही अटैक क्यों होता है, ठीक है। अब हमने इसमें रिएक्शंस पढ़नी है, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे हेलोजनेशन रिएक्शन, ठीक है। सबसे पहले हमने पढ़ना है हेलोजनेशन रिएक्शन। तो हेलोजनेशन रिएक्शन क्या होती है वो आपको पता ही है कि आपने हेलोजन ऐड कराना है। तो अब मैंने अभी बोला था कि जो फिनोल है वो ओ एच ग्रुप है जो फिनोल का, वो बेंजीन रिंग को हाईली एक्टिवेट कर देता है, ठीक है। तो अगर आप three moles of B R two लेते हो इन एक्वस सॉल्यूशन, तो यहाँ पर आपके पास तीनों पोजीशन पे सब्सटीट्यूशन हो जाती है, ऑर्थो पे दो ऑर्थो और एक पैरा पे, ठीक है। तो ये मतलब क्यों होता है, क्योंकि ओ जो है वो एक्टिवेट कर देता है बेंजीन रिंग को, ठीक है। तो सिमिलरली अगर आपके पास एस ओ थ्री एच भी है तो इसका मतलब इफ़ेक्ट इतना ज़्यादा होता है कि कोई और ग्रुप भी लगा है तो उसको भी रिप्लेस कर देगा। तो S O three H group लगा है तो वो भी रिप्लेस हो जाएगा बी आर से, और यहाँ पर आपके पास ट्राई सब्सटीट्यूटेड प्रोडक्ट मिलेगा आपको, ठीक है। बट आप रिएक्शन को स्टॉप कर सकते हो मोनोहेलोजनेशन, मतलब मोनोहेलोजलेट, मोनोहेलोजनेटेड प्रोडक्ट भी बना सकते हैं हम, बट आपको उसके लिए कुछ कंडीशन रखनी पड़ेगी। यहाँ पर आप क्या ले रहे थे, B R two in aqueous, but यहाँ पर आप क्या लोगे, B R two in C S two, carbon disulphide. Carbon disulphide एक नॉन पोलर सॉल्वेंट है, ठीक है। अगर हम B R two in C S two लेंगे तो यहाँ पर सिर्फ एक ही पोजीशन पे होगा, या तो ऑर्थो और पैरा, ठीक है, ऑर्थो पे होगा और पैरा पे होगा, मतलब इकट्ठे एक साथ नहीं होगा तीनों पे, ठीक है। बट ऐसा क्यों होगा कि अगर हम सी एस टू में ले रहे हैं तो मोनोहेलोजनेटेड प्रोडक्ट बन रहा है, अगर बी आर टू एक्वस में ले रहे हैं तो ट्राई सब्सटीट्यूटेड। बी एक्वस क्या है, एक्वस तो एक्वस सॉल्यूशन है, means water, but polar, but C S two कैसा है, नॉन पोलर। तो एक्वस क्या करेगा, in aqueous solution phenol ionizes to form phenoxide ion. Phenol क्या हो जाएगा, आयोनाइज हो जाएगा और हमारे पास क्या बन जाएगा, फिनॉक्साइड आयन, ओ नेगेटिव बन जाएगा। और ओ नेगेटिव तो और ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बेंजीन रिंग को देगा, तो O negative of oxygen donate electron to benzene ring to larger extent, hence rings get highly activated. तो रिंग क्या हो जाती है, हाईली एक्टिवेट हो जाती है। जबकि सी एस टू क्या है, एक नॉन पोलर सॉल्वेंट है, तो ionization of phenol is suppressed. Non polar solvent में फिनोल की आयनाइजेशन क्या हो जाती है, सप्रेस्ड हो जाती है, कम हो जाती है। तो oxygen of O H donate electron to benzene ring to lesser extent. तो यहाँ ओ एच डोनेट कर रहा है, मतलब ओ एच से आ रहे हैं इलेक्ट्रॉन, यहाँ ओ नेगेटिव से आ रहे हैं, तो ओ नेगेटिव ज़्यादा इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा as compare to O H. तो ये तो था हमारे पास हेलोजनेशन। नेक्स्ट रिएक्शंस हम आगे स्टडी करेंगे, तो ये आपने समझना है। अगर आपको कोई भी डाउट लगता है तो आपने मुझसे पूछना है। Thank you.